फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। देखिए आज की वीडियो में क्या लेके आए आप लोगों के लिए। देखिए इसमें जो pharmaceutics के एमसीक्यू है, देखिए मैंने हंड्रेड हंड्रेड करके आपको थ्री पार्ट्स प्रोवाइड करा दिए। एक में तो वन से हंड्रेड, फिर हंड्रेड से टू हंड्रेड, फिर टू जीरो वन से तीन सौ तक के एमसीक्यूज आपको प्रोवाइड करा दिए। इस, इस जो ये जो आज की वीडियो है इसमें थ्री जीरो वन से फोर हंड्रेड तक के एमसीक्यूज जो है आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। ओके, आपको हंड्रेड क्वेश्चन एक ही जगह पे मिल जाएंगे। ओके, तो इसमें जो है तीन सौ एक से चार सौ तक के क्वेश्चन है और सारे सारे जो आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है pharmaceutics के वही लिए गए हैं। तो आपके अपकमिंग जितने भी फार्मासिस्ट के आपके एग्जाम्स होने हैं, जैसे ई एस आई सी है, आर आर बी का है आपका, रेलवे में भी बहुत ही अच्छी वैकेंसीज आई आने वाली है आपकी। ओके, और ई एस आई सी है, एम्स के आपके एग्जाम्स है और स्टेट फार्मा जो आपके स्टेट में different different state pharmacist exams है, जैसे महाराष्ट्र का है आपका, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट जितने भी आपके फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है, फार्मासिस्ट के एग्जाम है, तो ये क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आप लोगों के लिए। ओके, तो अभी जो है इसमें देख लेते हैं हम कैसे क्या क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोस होते हैं उनके नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। ओके, और जो ये सारे के सारे पार्ट्स हैं आपके जो हंड्रेड हंड्रेड के सबके जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है वीडियो के लिंक मैं डाल दूंगी, आप वहां से डायरेक्ट इनको देख सकते हैं। ओके, तो बिना देरी स्टार्ट करते हैं आज का video.
Indian Pharmacopoeia, the statement of sparingly soluble at 20 degree to 30 degree mean approximately volume of solvent in ml per gram of solute. जो सोल्यूबिलिटी का जो आपका टेबल है ना, तो उसके ऊपर क्वेश्चन है। तो कि देखिए स्पैरिंगली सोल्यूबल के लिए बस आपने देखना है, स्पैरिंगली सोल्यूबल के लिए पूछा हुआ आप लोगों से। देखिए फ्रॉम वन टू टेन, तो from thirty to hundred, from ten to thirty, from thousand hundred to thousand दिया है। तो देखिए स्पैरिंगली सोल्यूबल के लिए आपका होता है option B from thirty to hundred होता है। ओके, तो आपका आंसर तो ऑप्शन बी हो जाएगा। देखिए ये जो है आपको सारी टर्म पता होनी चाहिए, इसके ऊपर देखिए सीधे क्वेश्चन बनते हैं। देखिए सॉल्युबिलिटी लिखी हुई तरफ very soluble, freely soluble, soluble, sparingly soluble, slightly soluble, फिर आता है आपका very slightly soluble, practically insoluble. Okay, और इधर देखिए relative quantity of solvent to dissolve in one part of solute. Okay, तो देखिए वेरी सोल्यूबल के लिए आपका लेस देन वन पार्ट होता है, फ्रीली सोल्यूबल के लिए one to ten part. Okay, soluble के लिए टेन टू थर्टी पार्ट, और स्पैरिंगली सोल्यूबल जो हमारे क्वेश्चन में हमसे पूछा हुआ था from thirty to hundred part. Okay, slightly soluble के लिए फ्रॉम हंड्रेड टू थाउजेंड पार्ट हो जाएगा, और जो वेरी स्लाइटली सोल्यूबल के लिए thousand to ten thousand parts और प्रैक्टिकल इनसॉल्यूबल के लिए मोर देन टेन थाउजेंड पार्ट्स हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन देखिए आपका चाइल्ड डोज कैलकुलेशन के जो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूलाज है ना उसके ऊपर है। देखिए if adult dose is sixty M G, देखिए आपको अडल्ट डोज सिक्सटी एम जी दिया हुआ है, and child weight is fourteen K G, और चाइल्ड का वेट है फोर्टीन के जी है। The child dose as per Clark formula, तो आपको फॉर्मूला का नाम भी बता दिया है ना, क्लार्क फॉर्मूला लगा के आपने चाइल्ड का डोज कैलकुलेट करना है। ओके, अब क्लार्क फॉर्मूला क्या होता है, देखिए वेट ऑफ द चाइल्ड, तो वेट जो है चाइल्ड का कितना दिया हुआ है 14, अभी केजी में दिया हुआ है वेट। ओके, तो केजी में है तो नीचे 70 लगाएंगे, अगर पाउंड में होता तो 150 लगा देते हैं, है ना। तो into adult dose, adult dose कितनी दी हुई है आपको 60 एम जी दी हुई है। ओके, तो आप इसको काट के इसका आंसर निकाल दीजिए, 12 एम जी आपका आंसर आ जाएगा, option C. Okay, next question देखिए, which of the following type is an inhalational dosage form. देखिए एरोसोल्स, कैप्सूल, टैबलेट, सपोजिटरी, तो इनमें से बताइए इनहेलेशनल में आपका एरोसोल्स आते हैं ना, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following is not a test for purity, तो इनमें से कौन सा है टेस्ट फॉर प्योरिटी नहीं है। Specific gravity, melting point, boiling point, quantity of sample, तो बताइए कौन सा नहीं है, तो ये ऑप्शन डी हो जाएगा, क्वांटिटी ऑफ सैंपल। नेक्स्ट है insulin should be stored at a temperature, तो इंसुलिन का स्टोरेज टेम्परेचर आप लोगों से पूछा है तो 2 टू 8 डिग्री सेल्सियस हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट है मोह स्केल डील विद, तो देखिए मोह जो, ये मोह जो है एक साइंटिस्ट का नाम है, उनके नाम, उन्होंने जो है इसके बारे में बताया तो उनके नाम से जो है स्केल डेवलप हुआ, मोह स्केल जिसे बोलते हैं। तो इसमें क्या है, देखिए टफनेस ऑफ मिनरल सब्सटेंस, देखिए टफनेस नहीं हार्डनेस होता है, जो आपको ऑप्शन डी में hardness of mineral substance. Okay, तो इसके अकॉर्डिंग ना ये देखिए इसमें 1 टू 10 तक क्राइटेरिया होता है। ओके, और जो हार्डेस्ट होता है डायमंड होता है। ओके, जिसका कितना होता है मोह स्केल में, जिसकी वैल्यू 10 होते हैं, सबसे हार्ड, मतलब कि इसमें 1 2 इस टाइप से इसमें होते हैं। ओके, तो जैसे जैसे 1 से आगे जाएंगे वैसे वैसे उतना ही हार्ड होगा सब्सटेंस। देखिए Mohs scale of mineral hardness is a qualitative ordinary scale, ये फ्रॉम 1 टू 10 होता है, characterising scratch resistance of minerals through the ability of harder material to scratch softer material. Okay, तो ये आपका मोह स्केल के बारे में है, अगर एग्जाम में आ जाए ध्यान रखना है इस, इस किसके लिए, हार्डनेस ऑफ मिनरल सब्सटेंसेस के लिए। जैसे which of the following statement is false in respect to emulsions, emulsions के बारे में कौन सी बात गलत लिखी हुई है वो आपने बताना है, कौन सा फॉल्स है। ऑप्शन देखिए, इमल्शंस हैव टू फेज, देखिए कह रहे हैं इमल्शंस में दो फेज होते हैं, तो बिल्कुल सही है, दो फेज तो होते हैं, डिस्पर्स फेज होता है, कॉन्टिन्यूअस फेज होता है। देखिए emulsions are liquid preparations containing two immiscible liquid, ध्यान रखना इमल्शंस में क्या होता है, दो इमिसिबल लिक्विड्स होते हैं। Okay, one of which is dispersed as minute globule into the other. जैसे emulsifying agent is added to the system, ठीक है, तो इमल्सिफाइंग एजेंट्स ऐड किए जाते हैं which form a film around the globules in order to scatter them indefinitely in the continuous phase so that stable emulsion is formed. Okay, बाकी क्या दिया है next option, emulsions are the finely divided solids which are dispersed. देखिए सॉलिड्स नहीं होते, इमल्शंस जो होते हैं लिक्विड इन लिक्विड होता है, इसमें दोनों ही फेज लिक्विड होती है, तो सॉलिड देखते ही आपने समझ जाना है गलत, तो ये ऑप्शन डी ही दिया हुआ है। ओके, ऑप्शन डी आपका गलत हो जाएगा। ओके, यही आपसे पूछा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, dash is defined as a process where all the living micro organism including bacterial spores are killed. All living माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ठीक है, सारे के सारे ही माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है किल हो जाएंगे, इंक्लूडिंग बैक्टीरियल स्पोर्स। ओके, देखिए डिसइंफेक्शन, डिकंटामिनेशन, स्टरलाइजेशन, तो ये आपका होता है ऑप्शन सी, स्टरलाइजेशन होता है। Okay, next question, language of prescription used in olden days. तो ओल्डन डेज में जो है लैटिन हो जाएगी, जो प्रिस्क्रिप्शन की लैंग्वेज क्या थी, ऑप्शन सी लैटिन। नेक्स्ट है paste differ from ointment by contain. देखिए पेस्ट और ऑइंटमेंट का डिफरेंस आपको दिया हुआ हो बुक में, वो देख लेना, इसके ऊपर ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। देखिए zinc oxide, paraffin, finely powdered particle, preservative. देखिए paste differ from ointment by content, तो पेस्ट, पेस्ट जो होते हैं इनमें फाइनली पाउडर्ड पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं, ऑप्शन आपका सी जो है राइट हो जाएगा। देखिए पेस्ट जो होते हैं इनमें क्या होता है, large amount of finely powdered solids, जैसे जिंक स्टार्च हो गया, zinc oxide, calcium carbonate, large amount में जो है पेस्ट में एज कंपेयर टू ऑइंटमेंट है ना, तो पेस्ट में ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं। तो पेस्ट जो होते हैं थिक होते हैं और स्टिफ होते हैं, और जो ऑइंटमेंट्स होते हैं वो सॉफ्ट सेमी सॉलिड प्रेपरेशंस होती है। ओके, पेस्ट जो होते हैं लेस ग्रीसी होते हैं, ऑइंटमेंट्स होते हैं मोर ग्रीसी होते हैं। पेस्ट को कह रहे हैं जनरली अप्लाइड स्पैचुला से अप्लाई कर सकते हैं, और ये protective coating on the area जहाँ पर इनको मतलब अप्लाई करेंगे वहाँ पर प्रोटेक्टिव कोटिंग बना लेते हैं पेस्ट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following is emulsifying agent. देखिए इमल्सीफाइंग एजेंट्स के ऊपर क्वेश्चन है जो किससे ऑब्टेन होते हैं, वेजिटेबल सोर्स से, ठीक है। तो इमल्सीफाइंग एजेंट्स के बारे में आपने पढ़ा होगा, कौन कौन से हैं जो एनिमल सोर्स से ऑब्टेन होते हैं, कौन कौन से हैं जो वेजिटेबल सोर्स से ऑब्टेन होते हैं, जो कौन कौन से हैं जो कटाइनिक होते हैं, ये सारे। ओके, तो देखिए अभी जो है वेजिटेबल सोर्स का बताना है, वूल फैट, मिथाइल सेलुलोज, अकेशिया या जिलेटिन। तो ऑप्शन सी आपका अकेशिया जो होता है ना, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, जो इमल्सीफाइंग एजेंट है जो वेजिटेबल सोर्स से ऑब्टेन होएगा। ओके, बाकी देखिए नेचुरल इमल्सीफाइंग एजेंट जो वेजिटेबल सोर्स से ऑब्टेन होते हैं उसमें आपका गम अकेशिया जो आपको ऑप्शन में अकेशिया दिया हुआ था, tragacanth, agar, pectin, starch, Irish moss. Okay, और जो है emulsifying agents, natural emulsifying agent जो एनिमल सोर्स से ऑब्टेन होते हैं, वूल फैट, एग योक और जिलेटिन याद रखना है। Okay, next which of the following statement is true for flocculated. देखिए एक आपका फ्लोकुलेटेड सस्पेंशन होता है और एक होता है डीफ्लोकुलेटेड या नॉन फ्लोकुलेटेड सस्पेंशन। इसके बारे में बातें दी हुई है, तो आपने बताना कि फ्लोकुलेटेड सस्पेंशन के बारे में कौन सी बात ट्रू है, कौन सी बात सही है। देखिए हार्ड केक इज फॉर्म, तो फ्लोकुलेटेड, फ्लोक्यूलेटेड में क्या होता है, hard cake is not formed. Flocculated में हार्ड केक नहीं बनता, सेडिमेंट लूजली पैक्ड होता है। ओके, तो इसमें क्या होता है, हार्ड केक की फॉर्मेशन नहीं होती। रेट ऑफ सेडिमेंटेशन बिल्कुल सही बात है, हाई होता है, मैंने आपको बता रखा है। फ्लोक्यूलेटेड के एफ को आप जो है फास्ट से रिलेट करके याद कर सकते हैं कि फ्लोकुलेटेड में रेट ऑफ सेडिमेंटेशन फास्ट होगा, ते-, तेजी से होगा, जल्दी होगा, हाई होगा। Okay, they are difficult to redisperse, तो बिल्कुल सही बात है ना, they are difficult to redisperse, they are easy to redisperse. देखिए इसमें हार्ड केक नहीं बनता तो इनको रिडिस्पर्स करना ईजी होता है। Okay, they are easy to redisperse, तो ये भी आपका जो गलत लिखा हुआ है। सस्पेंशन इज प्लीजिंग, देखिए प्लीजिंग ना होके not pleasing, suspension is not pleasing in appearance. Okay, तो आपका आंसर क्या हो गया, ऑप्शन बी। ओके, रेट ऑफ सेडिमेंटेशन हाई होता है फ्लॉकुलेटेड सस्पेंशन में। ओके, जैसे in dry heat sterilization object is heated at, तो ड्राई हीट स्टरलाइजेशन में ऑब्जेक्ट को हीट करता है 160 degree Celsius for 2 hour. Option देख लीजिए आप, जो है डी हो जाएगा 160 डिग्री सेल्सियस फॉर 2 आवर। ठीक है, तो ड्राई हीट स्टरलाइजेशन में जो अपरेटस यूज होता है हॉट एयर ओवन यूज होता है। क्या होता है? हॉट एयर ओवन होता है। और मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन में आपका ऑटोक्लेव यूज होता है। ओके, तो ड्राई हीट स्टरलाइजेशन में याद रखना है, अपरेटस पूछते हैं हॉट एयर ओवन होता है। ओके, और जो ड्राई हीट स्टरलाइजेशन में जो बैक्टीरिया, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म डिस्ट्रॉय होते हैं वो कैसे होते हैं? तो इसमें होता है ऑक्सीडेशन होता है। ओके, और क्या होता है? डीनेचुरेशन होता है, ऑक्सीडेशन या डीनेचुरेशन। और जो आपका जो है ड्राई हीट स्टरलाइजेशन में हो गया ऑक्सीडेशन डीनेचुरेशन। जो मॉइस्ट हीट होता है ना, मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन में आपका क्या होता है? कोएगुलेशन होता है। ओके, तो ये ध्यान रखना थोड़ा सा, इसके बारे में एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। तो ड्राई हीट स्टरलाइजेशन में जो ऑब्जेक्ट को हीट करेंगे 160 degree Celsius for 2 hour. Okay, तो देखिए ड्राई हीट स्टरलाइजेशन किसके लिए यूज करते हैं, ये भी क्वेश्चन बनते हैं। तो देखिए टैल्कम पाउडर जैसे आपके पाउडर्स के लिए, ऑयल्स के लिए जो है ड्राई हीट स्टरलाइजेशन को यूज़ किया जाता है। ओके, जैसे टैल्कम पाउडर हो गया, और जो मॉइस्ट है वो आप जैसे सर्जिकल ड्रेसिंग के लिए यूज़ करेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in shake well before use label must be put on the, किसके ऊपर होगा शेक वेल बिफोर यूज? तो ये देखिए ऑप्थेल्मिक सस्पेंशन जो होते हैं ना उन पर होता है, ऑप्शन आपका सी राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Creaming is a dash process. देखिए क्रीमिंग क्या है, रिवर्सिबल है, इरिवर्सिबल है, क्या है? क्रीमिंग जो है रिवर्सिबल फिनोमिना होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है क्रीमिंग क्या रिवर्सिबल है, meaning that redispersion of creamed emulsions can be done. Okay, typically with mild agitation. Next है which method of preparation of tablet is also known as, तो कौन सा मेथड इसको स्लगिंग भी कहते हैं, प्री कंप्रेशन भी कहते हैं, डबल कंप्रेशन मेथड भी कहेंगे। देखिए इनडायरेक्ट कंप्रेशन है, नेट ग्रैनुलेशन, ड्राई ग्रैनुलेशन या डायरेक्ट डायरेक्ट कंप्रेशन। तो ये आपका होता है जो ड्राई ग्रैनुलेशन जो होता है ना, तो इसी को स्लगिंग भी कहेंगे, प्री कंप्रेशन और डबल कंप्रेशन भी कहेंगे। ओके, देखिए slugging is another form of dry granulation, it is also known as pre compression या double compression. Okay, next which of the following is not an advantage of glass container का एडवांटेज कौन से नहीं है? देखिए ग्लास कंटेनर जो होता है केमिकल इनर्ट होता है, it is advantage. They are economical, ये भी एडवांटेज है। They can be easily clean, ये भी एडवांटेज है। तो कौन सी एडवांटेज नहीं है? तो कौन सी नहीं है? ऑप्शन सी। देखिए they can impart alkali and insoluble flakes. Okay, तो ये एडवांटेज नहीं होगी, डिसएडवांटेज हो जाएगी ना। नेक्स्ट है which of the following is true for evaporation under reduce pressure. देखिए इवेपोरेशन अंडर रिड्यूस प्रेशर के बारे में कौन सी बात ट्रू है, कौन सी बात सही है बतानी है। देखिए it reduce the boiling point of solution. देखिए जब प्रेशर कम होगा, evaporation under reduce pressure, pressure reduce किया तो उससे क्या हो जाएगा, बॉइलिंग पॉइंट भी रिड्यूस होगा। तो देखिए ऑप्शन ए ही राइट हो जाएगी, reduce the boiling point of solution. Okay, नेक्स्ट है ग्लास इज कंपोज्ड. देखिए ग्लास में प्रिंसिपल जो होता है सिलिकॉन डाइऑक्साइड होता है। ओके, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, S, sorry B silicon dioxide S I O two. Okay, देखिए ग्लास में क्या होता है सिलिकॉन डाइऑक्साइड फंडामेंटल जो कॉन्स्टेंट होता है ग्लास का। जैसे normal mesh aperture size through which fine powder can pass, तो फाइन पाउडर के लिए पहले आपको सी नंबर पता होना चाहिए। तो मैं मैंने आपको बता रहा हूँ coarse moderately coarse moderately fine fine और वेरी फाइन, है ना। तो आपसे पूछा किसके लिए, फाइन के लिए, ये फोर्थ नंबर वाले के लिए पूछा है, ठीक है। तो इसका देखिए ऑप्शन देखिए one point seven M M, three fifty five micrometer, seven hundred ten M M या वन एटी माइक्रोमीटर। ओके, तो इसका जो है वन एटी माइक्रोमीटर हो जाएगा आपका आंसर। तो एक बार देखिए, एक तरफ सी नंबर लिख दिया मैंने, एक तरफ नॉमिनल मैश अपर्चर साइज लिख दिया। ओके, देखिए ये होता है कोर्स, फिर moderately coarse, moderately fine, fine और वेरी फाइन। ओके, तो आपसे पूछा फाइन के लिए, फाइन के लिए जो है सी नंबर 85 होगा, नॉमिनल मैश अपर्चर साइज 180 माइक्रोमीटर, ध्यान रखना है। इसमें जो है एक तो एम एम है जो कोर्स के लिए जो है, बाकी माइक्रोमीटर में है। Okay,
Gelatin shell shell will be having a moisture content of, ठीक है। तो जो जिलेटिन मतलब कैप्सूल की शेल जो होती है जिलेटिन की बनी होती है ना, तो कह रहे एम्प्टी जिलेटिन शेल जो होती है इसका मॉइस्चर कंटेंट आप लोगों से पूछा है। तो देखिए इसके ऑप्शन देख लीजिए, ये ट्वेल्व टू फिफ्टीन परसेंट आंसर आपका जो है ऑप्शन ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन कई एग्जाम में रिपीट हुआ है, तो याद रखना आपसे बारह से पंद्रह परसेंट होता है। ओके, जो कैप्सूल्स होते हैं ना, ठीक है, कैप्सूल जो आप सॉलिड डोज फॉर्म में, जो यूनिट डोज फॉर्म जो होती है ना, उसमें टैबलेट कैप्सूल्स आपके आते हैं। तो कैप्सूल्स जो होते हैं, कैप्सूल्स की अगर शेल पूछे तो किसकी बनी, तो जिलेटिन की बनी होती है ना, तो ये आ, वो है। तो कैप्सूल की शेल ये भी पूछते हैं, क्वेश्चन आता है कैप्सूल की शेल किसकी बनी होती है, जिलेटिन की बनी होती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ammonium chloride is purified by, तो अमोनियम क्लोराइड को प्यूरिफाई कैसे करेंगे, देखिए फिल्टरेशन से, डिस्टिलेशन है, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन है, सब्लिमेशन। देखिए इसके लिए सब्लिमेशन यूज करेंगे, ऑप्शन आपका डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, देखिए बहुत सारे ऐसे जैसे वेरियस केमिकल्स कौन कौन से हैं जो सब्लिमेशन से प्यूरिफाई किए जाते हैं, जैसे आपका इसमें एक तो अमोनियम क्लोराइड आपको ऑप्शन में दिया हुआ है, बाकी मर्क्यूरी क्लोराइड भी होता है, कैम्फर भी होता है, नैफ्थलीन और मैंथोलिन, सबको जो है प्यूरिफाई करते हैं कैसे, सब्लिमेशन के थ्रू। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, example of biphasic liquid dosage form. देखिए आपकी जो डोजेस फॉर्म होती है ना, डोजेस फॉर्म जो होती है, डोजेस फॉर्म, तो देखिए एक तो सॉलिड डोजेस फॉर्म होती है और एक क्या होता है लिक्विड डोजेस फॉर्म होती है और एक क्या होता है semi solid, semi solid dosage form होती है। ओके, देखिए सॉलिड डोजेस फॉर्म में तो आपके जैसे टैबलेट्स, कैप्सूल्स, पाउडर्स, पिल्स ये सब आ जाएंगे। लिक्विड डोज फॉर्म में जैसे कि हमारे क्या आ जाएंगे, सिरप्स, एलिक्सर्स, लोशंस, लिनिमेंट्स, ये सब आ जाएंगे, है ना।
और सेमी सॉलिड्स में जैसे ऑइंटमेंट्स वगैरह, ये सपोजिटरी, पैशरीज, ऑइंटमेंट, क्रीम्स वगैरह। तो देखिए आपकी जो लिक्विड डोज फॉर्म होती है ना, लिक्विड डोज फॉर्म में आपकी देखिए एक तो होती है मोनोफेजिक लिक्विड डोज फॉर्म, एक होती है बाईफेजिक लिक्विड डोज फॉर्म, ठीक है। मोनोफेजिक जो होती है ना उसमें तो आपके इंटरनल और एक्सटर्नल दो, दो के, एक तो इंटरनल यूज़ के लिए होती है, एक एक्सटर्नल यूज़ के लिए। इंटरनल जैसे कि इंटरनल में सिरप आ जाएगा आपका, है ना, एलिक्सर्स आ जाएगा। और एक्सटर्नल में, एक्सटर्नल में कौन सी आ जाएगी, तो एक्सटर्नल में जैसे कि आपका लोशंस आ गया, लिनिमेंट्स आ गया ना। तो जो आपकी मोनोफेजिक हो गई है, और जो बाईफेजिक, अब मैंने आपको बताया लिक्विड डोज फॉर्म एक तो मोनोफेजिक है, एक बाईफेजिक लिक्विड डोज फॉर्म है। तो बाईफेजिक लिक्विड डोज फॉर्म का आपसे पूछा है तो इमल्शंस और सस्पेंशंस याद रखना है। इमल्स, इमल्शंस और सस्पेंशंस क्या है, बाईफेजिक लिक्विड डोजेस फॉर्म होती है। तो आप देखिए आपको इमल्शन ऑप्शन में दिया हुआ है, ओके, आपका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। बाकी सिरप हो गया, लिंक्टस हो गया, एलिक्सर्स, ये आपके जो हैं मोनोफेजिक लिक्विड डोजेस फॉर्म में आ जाएंगे। नेक्स्ट है पोटेंट ड्रग और substance having a maximum dose. तो पोटेंट ड्रग जो होती है ना, तो इनकी मैक्सिमम डोज होती है सिक्सटी एम जी, है ना। तो ये ऑप्शन ए हो जाएगा, सिक्स, वन ग्रेन या सिक्सटी एम जी होता है ये, ओके। तो इनको ना, इनको वे करने के लिए भी ना इनको डाइल्यूएंट में जैसे लैक्टोज में मिक्स करना होता है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है एग्जाम्पल ऑफ डिफ्यूजिबल सॉलिड। देखिए डिफ्यूजिबल सॉलिड्स जो होते हैं वाटर में डिसॉल्व नहीं होते, ओके, बट इनको क्या होता है, शेक करते हैं तो ये इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं। और एक होते हैं इनडिफ्यूजिबल सॉलिड्स होते हैं, जो इनडिफ्यूजिबल होते हैं ना वो ना तो डिसॉल्व होते हैं, उनको शेक करने के बाद भी वो डिस्ट्रीब्यूट भी नहीं होते, इसलिए उनमें जो इनडिफ्यूजिबल में सस्पेंडिंग एजेंट्स ऐड करने होते हैं, ठीक है। तो आपसे पूछा है डिफ्यूजिबल सॉलिड्स की एग्जाम्पल कौन से हैं, एस्प्रिन दिया है, चाल्क दिया है, मैग्नीशियम कार्बोनेट, कैलामाइन। तो डिफ्यूजिबल में आपका मैग्नीशियम कार्बोनेट आ जाएगा, ऑप्शन आपका सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। देखिए कौन कौन से एग्जाम्पल है डिफ्यूजिबल सॉलिड्स के, बिस्मथ कार्बोनेट आता है, बिस्मथ सब नाइट्रेट आता है, magnesium carbonate, magnesium oxide, quinine sulphate और लाइट कैओलिन, ओके। तो आपको जो है कौन सा दिया हुआ था, मैग्नीशियम कार्बोनेट दिया हुआ था, okay. Next Theobroma oil is also known as. देखिए थियोब्रोमा ऑयल कहाँ पढ़ते हो, सपोजिटरीज के जब हम बेस पढ़ते हैं, सपोजिटरी के बेस में आपका फैटी बेस आता है, एक तो एक आता है water soluble and water miscible base और एक इमल्सिफाइंग बेस आता है। जो आपके फैटी बेस होते हैं उसमें आपका आता है थियोब्रोमा ऑयल, है ना, Theobroma oil. Theobroma oil is also known as cocoa butter, cocoa butter भी बोलते हैं। यही आपसे क्वेश्चन पूछा हुआ, Theobroma oil is also known as cocoa butter, आपको ऑप्शन डी में मिला है। बाकी विटेप्सोल, मैसिपोल, मासा एस्टेरियम, ये तीन जो एग्जाम्पल है ये किसके हैं आपके, ये है आपके इमल्सिफाइंग बेस के एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं। किसके दिए हुए हैं, इमल्सिफाइंग बेस के एग्जाम्पल्स है, याद रखने आपने, ओके। इमल्सिफाइंग बेस में आपका विटेप्सोल, मैसिपोल और मासा एस्टेरियम आ जाएगा। बाकी जो
फैटी बेस है उसमें थियोब्रोमा ऑयल आता है। Theobroma oil is also known as cocoa butter. Okay, next question, non staining iodine is prepared by. तो नॉन स्टेनिंग आयोडीन जो होता है इसको कैसे प्रिपेयर करेंगे? तो फ्यूजन मेथड है, केमिकल रिएक्शन मेथड है, ट्राइचुरेशन है, इमल्सिफिकेशन मेथड। तो नॉन स्टेनिंग आयोडीन जो है इसे प्रिपेयर करेंगे केमिकल रिएक्शन मेथड से। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? Option B. Okay, next है हाइड्रस वूल फैट। देखिए वूल फैट जो हाइड्रस वूल फैट है होता है आपका, है ना, तो ये wool fat, hydrous wool fat, bees wax, wool alcohol कहाँ पढ़ते हो ये? देखिए ये आपका जो है एब्जॉर्प्शन बेस में आता है। किस में आता है? Absorption base. एब्जॉर्प्शन बेस कहाँ पर आया? जैसे आप ऑइंटमेंट, ऑइंटमेंट के बेस जब पढ़ते हो तो ऑइंटमेंट के बेस में ओलिजिनस बेस आते हैं आपके, एब्जॉर्प्शन बेस आते हैं, और एक इमल्सिफाइंग बेस आते हैं, और एक आपके वाटर सोल्यूबल बेस आते हैं, है ना। तो आपका जो एब्जॉर्प्शन बेस है ना उसमें आपका आता है ये हाइड्रस वूल फैट आता है, wool fat, hydrous wool fat, एक बीज वैक्स होता है और एक आपका वूल अल्कोहल आता है। तो hydrous wool fat is also known as lanolin. ये क्वेश्चन भी आता है एग्जाम में कि लैनोलिन क्या है, इस टाइप से पूछ लेंगे। फिर hydrous wool fat is also known as lanolin भी बोलते हैं इसको। ओके ठीक है, तो ये लैनोलिन भी होता है। तो ये मिक्सचर होता है किसका? वूल फैट और प्यूरिफाइड वाटर होता है। इसका प्रोपोर्शन आप लोगों से पूछा किस प्रोपोर्शन में होता है। देखिए इसमें वूल फैट तो सेवेंटी परसेंट वेट पर वेट होगा और जो वाटर होगा थर्टी परसेंट वेट पर वेट होगा। आपका आंसर ऑप्शन बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, तो hydrous wool fat is also known as lanolin और इसमें जो वूल फैट होता है वो सेवेंटी परसेंट वेट पर वेट होता है। वूल अल्कोहल जो होता है आपका कितना होता है? थर्टी परसेंट वेट पर वेट होता है। और इसे जो हाइड्रस वूल फैट होता है ये इसको अलोन तो मतलब इसके इमोलियंट, एज अ इमोलियंट ये यूज़ होता है। बाकी इन जो और भी आपके जो ऑइंटमेंट्स का ये इंग्रेडिएंट्स भी होता है। बाकी अकेला जो है इसको हाइड्रस वूल फैट जो है ये एज अ इमोलियंट यूज़ किया जाता है और उसको आपको याद रखना ये एब्जॉर्प्शन बेस में आता है जो ऑइंटमेंट के बेस होते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है the correct combination of minimum temperature and holding time of autoclaving. देखिए आप मोस्ट हीट स्टरलाइजेशन जब पढ़ते हैं, मोस्ट हीट स्टरलाइजेशन का अपरेटस आपका ऑटोक्लेव आता है ना, सर्जिकल ड्रेसिंग्स के लिए जो यूज करते हैं ना, सर्जिकल ड्रेसिंग्स ऑटोक्लेव्स आते हैं, ठीक है। तो ये आपका ऑटोक्लेव होता है। तो इसमें ना टेम्परेचर और कह रहे हैं कॉम्बिनेशन बताना है, minimum holding temperature, minimum temperature और जो होल्डिंग टाइम का। ओके, तो 150 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है तो मिनिमम होल्डिंग टाइम क्या होगा, है ना। तो 121 के लिए आपका 30 मिनट दिया, 115 डिग्री सेल्सियस के लिए 30 मिनट्स और 134 डिग्री सेल्सियस के लिए जो है 15 मिनट्स दिया हुआ आपको, ठीक है। तो इसका देखिए आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन जो है सी हो जाएगा, 115 डिग्री सेल्सियस के लिए आपका जो है 30 मिनट्स मिनिमम होल्डिंग जो है टाइम हो जाएगा। ऑप्शन आपका सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, देखिए टेबल जो है ये देख लीजिए आप, जो इधर टेम्परेचर लिख दिए, इधर जो है होल्डिंग टाइम लिख दिया। ओके, 115 से 118 डिग्री सेल्सियस के लिए 30 मिनट्स होता है, 121 डिग्री सेल्सियस से 140, 124 के लिए 15 मिनट्स, 126 टू 129 के लिए 10 मिनट्स और 134 से
138 डिग्री सेल्सियस के लिए 5 मिनट्स होता है। Next paediatric dose calculation of surface area of child. Okay, surface area of child divide by surface area of adult. Okay, into multiply करते हैं किससे, 100 से। इसके तो ये क्या निकल के आती है हमारा परसेंट ऑफ अडल्ट डोज। तो किसने प्रपोज किया ये, फ्राइड्स फॉर्मूला, मतलब कि फ्राइड्स ने, कैटजल ने, यंग्स में, डिलिंग्स में। तो यंग्स तो आपका जो है चाइल्ड की एज जो एज के बेस पे होता है, डिलिंग भी एज के बेस पे होता है, फ्राइड्स फॉर्मूला इन्फेंट्स के लिए होता है ना, जो अप टू 2 इयर्स जो इन्फेंट्स होते हैं तो उनके लिए होता है। तो आपका सरफेस एरिया जो है ये आपका आ जाएगा ऑप्शन जो है बी में आ जाएगा, कैटजल फॉर्मूला हो जाएगा ये। ओके, ऑप्शन जो कैटजल ने प्रपोज किया, मतलब ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है name the suspending agent use in calamine lotion. Calamine lotion जो होता है इसमें सस्पेंडिंग एजेंट्स आपका बेंटोनाइट हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। Next question, destruction of micro organism by steam में भी डिस्क्राइब्ड है। तो ये फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स हमने first order chemical reaction option A right हो जाएगा। नेक्स्ट डिस्पोजेबल प्लास्टिक सिरिंजेस का स्टरलाइजेशन के लिए क्या करेंगे, देखिए डिस्पोजेबल प्लास्टिक सिरिंजेस का आप लोगों से पूछा है, गैस स्टरलाइजेशन दिया है, boiling with water, autoclaving and none. तो इसके लिए गैस स्टरलाइजेशन यूज करेंगे, जिसमें गैस स्टरलाइजेशन में इथाइलिन ऑक्साइड गैस यूज होती है ना। तो आपका जो डिस्पोजेबल प्लास्टिक सिरिंजेस के लिए गैस स्टरलाइजेशन यूज करेंगे। Okay, next question, auristile is the Latin term for. तो ऑरेस्टिली का मतलब क्या होता है, eye drop, ear drop, nasal drop या स्प्रे सोल्यूशन। तो नेबुला स्प्रे सोल्यूशन के लिए आपका टर्म होता है नेबुला, है ना। स्प्रे सोल्यूशन वाला क्या है, नेबुला है। तो आपका जो है और और वर्ड किसके लिए यूज होता है ना, ईयर के लिए, है ना। जैसे ऑप्शन बी हो जाएगा, auristile is the Latin term for ear drop आपका राइट हो जाएगा। Next the label shake well before use is indicated in the mixtures containing. तो कौन से मिक्सचर्स पर ये लेबल होना चाहिए, शेक वेल बिफोर यूज। तो mixtures containing soluble medicaments, mixtures containing diffusible medicaments, potent medicaments, miscible liquids. Okay, तो शेक वेल बिफोर यूज ये आपका होता है mixtures containing diffusible medicaments. Okay, option आपका बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट सर्जिकल ड्रेसिंग स्टरलाइज्ड बाय। तो सर्जिकल ड्रेसिंग से मैंने आपको बताया सर्जिकल ड्रेसिंग से ऑटोक्लेव होते हैं ना, तो आपका देखिए ड्राई हीट स्टरलाइजेशन में तो हॉट एयर ओवन यूज होता है, गैस स्टरलाइजेशन दिया, बाकी रेडिएशन या मॉइस्ट हीट। तो आपका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, मॉइस्ट हीट स्टरिलाइजेशन इसके लिए यूज करेंगे, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। सर्जिकल ड्रेसिंग वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, सर्जिकल ड्रेसिंग के लिए ऑटोक्लेव होते हैं, मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन यूज करेंगे। ओके, नेक्स्ट है sweetening agent commonly use in chewable tablets. Chewable tablets में स्वीटनिंग एजेंट क्वेश्चन में बहुत सारे एग्जाम में आया है, तो मैनिटोल हमने याद रखना है, बहुत सारे एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट हो रखा है, ये मैनिटोल आपका आंसर हो जाएगा। Next enteric coated tablets are meant for disintegration. देखिए एंटेरिक कोटेड टेबलेट्स जो होती हैं तो इनका जो मेडिकामेंट्स होता है वो स्टमक में रिलीज ना हो के कहाँ पर रिलीज होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में। ओके, तो यही पूछा है enteric coated tablets are meant for disintegration in stomach नहीं होगा, माउथ नहीं होगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, इंटेस्टाइन हो जाएगा ऑप्शन सी। और एंटेरिक पॉलीमर कहें कौन सा है एंटेरिक पॉलीमर, कौन सा सेलुलोज एसीटेट थैलेट। थैलेट आप जहाँ पर भी देखेंगे तो एंटेरिक की बात हो रही है, मतलब कि सेलुलोज एसीटेट थैलेट जो है आपका एंटेरिक पॉलीमर में आता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which is not the colligative property, कौन सी नहीं है। देखिए depression of freezing point, boiling point elevation दी है, elevation of vapour pressure, vapour pressure की तो लोवरिंग पढ़ते हो ना, लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर आता है ना, तो आपका नोट पूछा तो मेरे हिसाब से तो ऑप्शन सी ही हो गया। एलिवेशन ऑफ वेपर प्रेशर नहीं होता, लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर होता है। बाकी ऑस्मोटिक प्रेशर दिया नोट में तो आपका ऑप्शन सी आ गया। कौन कौन सी कोलिगेटिव प्रॉपर्टी, तो देखिए लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर होता है, बॉइलिंग पॉइंट का एलिवेशन होता है, और डिप्रेशन ऑफ फ्रीजिंग पॉइंट और ऑस्मोटिक प्रेशर, ये आपकी होती है कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज होती है चारों। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, dip tube in an aerosol container is made from one of the following. तो एरोसोल्स में डिप ट्यूब जो होती है ना वो किसकी बनी होती है, चूज द करेक्ट वन। देखिए glass, stainless steel, aluminium, polypropylene, तो किसकी बनी होती है, पॉलीप्रोपाइलीन की बनी होती है। डिप ट्यूब जो एरोसोल्स में जो डिप ट्यूब होती है किसकी बनी होती है, पॉलीप्रोपाइलीन की बनी होती है।
Suppositories are also known as, तो यूरिथ्रल सपोजिटरीज को और क्या कहते हैं, urethral suppositories are also known as bougies.
okay,
Okay, एक तो नेजल बोगीज होती है, एक यूरिथ्रल बोगीज होती है। ओके, तो urethral suppositories are also known as bougies. और पेशरीज किन्हें कहेंगे, जो वजाइनल सपोजिटरीज होती हैं, वजाइनल सपोजिटरीज जो होती है ना, okay, these are also known as pessaries भी बोलते हैं इन्हें। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है identify an example of external bulk dosage form. तो आपसे देखिए एक्सटर्नल, देखिए बल्क डोजेस फॉर्म, देखिए बल्क में आपका देखिए टैबलेट तो किस में आएगा, यूनिट डोजेस फॉर्म, जो solid dosage form unit dosage form में आता है, पिल्स भी यूनिट डोजेस फॉर्म में आएगा, कैप्सूल्स भी यूनिट डोजेस फॉर्म में आएगा। बचा क्या ऑप्शन हमारा, बस ऑप्शन थ्री बचा, ईयर पाउडर जो हमारा आंसर हो जाएगा। ओके, तो ये क्वेश्चन देखिए जो आपका आईटीबीपी का फार्मासिस्ट का एग्जाम हुआ था अभी लेटेस्ट, वहां से ये क्वेश्चन है। देखिए इस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। ओके, नेक्स्ट ये भी आईटीबीपी का है। देखिए which of the following is sterile dosage form, तो इनमें बताना आपने स्टीराइल डोजेस फॉर्म कौन सा। देखिए सैशे दिया है, ईयर ड्रॉप्स दिया, ऑइंटमेंट या एरोसोल्स, तो बिल्कुल सिंपल है, जो स्टीराइल होगा कौन सा, जो ईयर जो है आई ड्रॉप्स हो जाएगा, ऑप्शन टू। ओके, नेक्स्ट है what is the merit of liquid form of dose, मतलब कि लिक्विड डोज फॉर्म जो होती है ना उनकी क्या मेरिट्स है, उनकी क्या एडवांटेजेस है, ये आप लोगों ने बताना है। ओके, किसके बारे में, लिक्विड डोज फॉर्म। देखिए stability and preservation are its prime advantage, तो इनमें स्टेबिलिटी और प्रिजर्वेशन होता है एडवांटेज। बाकी देखिए storage and transportation are convenient, dose has to be measured, onset of action is quick. देखिए इनका ऑनसेट क्विक होता है, ये बिल्कुल सही बात है, क्योंकि ये लिक्विड डोज फॉर्म है तो एज कंपेयर टू सॉलिड, तो इनका जो ऑनसेट ऑफ एक्शन क्विक होता है, तो इसकी जो मेरिट है, इसकी जो एडवांटेज है वो यही हो जाएगी option four, onset of action is quick as compare to pills. Pills मतलब जो आपकी सॉलिड डोज फॉर्म में, यूनिट डोज फॉर्म में जो आती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, identify example of secondary packaging pharmaceuticals. तो जो सेकेंडरी पैकेजिंग का जो एग्जांपल है वो आप लोगों ने बताना है ना, जो हमारी होती है प्राइमरी पैकेजिंग होती है, है ना, प्राइमरी जो डायरेक्ट जो है हमारा जो प्रोडक्ट है उसके डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में होती है, वो आपकी प्राइमरी होती है, है ना। तो आपसे पूछा है कि इनमें से आपने बताना सेकेंडरी कौन सी। देखिए ब्लिस्टर पैकेजिंग पैकेज दिया है, एज प्रोटेक्टर है, बॉक्स या स्ट्रिप पैकेज। देखिए ब्लिस्टर स्ट्रिप पैकिंग ये तो सब आपके प्राइमरी में आएंगे, तो आपका जो है इसमें से सेकेंडरी वाला ऑप्शन जो है ऑप्शन थ्री बॉक्स हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है distribution of particle over a newly developed surface is, तो ये कौन से टाइप की मिक्सिंग में होता है? देखिए shear mixing, connecting mixing, spread mixing या डिफ्यूजिव। तो ये आपका होता है डिफ्यूजिव मिक्सिंग, जिसको माइक्रो मिक्सिंग भी बोलते हैं, उसमें होता है ऑप्शन आपका फोर बिल्कुल राइट हो जाएगा। देखिए सॉलिड्स की मिक्सिंग के लिए आपके डिफरेंट डिफरेंट मैकेनिज्म है, कौन कौन से है? Convective mixing, shear mixing, diffusive mixing. तो डिफ्यूजिव मिक्सिंग जो होता है ना उसको माइक्रो मिक्सिंग भी कहते हैं। तो उसमें होता क्या है, involve distribution of particle over a newly formed surface. Okay, तो ये आपके डिफ्यूजिव मिक्सिंग की बात हो रही है जो आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है to identify emulsion type. Emulsion के टाइप को आइडेंटिफाई करने के लिए which of the following test are conducted, कौन से टेस्ट कंडक्ट किए जाते हैं? इमल्शन कौन से टाइप का है कि भाई वाटर इन ऑयल है या ऑयल इन वाटर है। देखिए डाइल्यूशन टेस्ट है, डाई टेस्ट, कंडक्टिविटी या ऑल। देखिए इमल्शन के टाइप के लिए आपका डाइल्यूशन टेस्ट होता है, डाई टेस्ट भी होता है, कंडक्टिविटी टेस्ट भी होता है। तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा ऑल, सारे ही टेस्ट होते हैं। ओके, तो देखिए इमल्शन के लिए आपका डाइल्यूशन, डाई, कंडक्टिविटी एक फ्लोरेसेंस टेस्ट भी होता है। नहीं shape of vaginal suppositories are, तो मैंने अभी आपको पता है vaginal suppositories are also known as pessaries, है ना, इन्हें जो है पैशरीज भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया हुआ एग्जाम में, vaginal suppositories are also known as pessaries. आपसे पूछा है शेप, देखिए इनकी जो शेप होती है वो ओवल होती है, ओविफॉर्म शेप आपका जो है ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है identify capsule of smallest size. तो स्मॉलेस्ट साइज और लार्जेस्ट साइज हमें पता होना चाहिए, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। तो स्मॉलेस्ट जो है, स्मॉलेस्ट के एस को फाइव से मैं आपको बताती हूँ, याद कर, कर सकते हैं आप। तो देखिए स्मॉलेस्ट जो है फाइव वाला हो जाएगा और लार्जेस्ट जो होता है वो ट्रिपल जीरो वाला जो होता है वो लार्जेस्ट साइज होता है कैप्सूल्स का। ओके, तो स्मॉलेस्ट में आपने ऑप्शन जो है सी टिक करना है, फाइव नंबर जो है स्मॉलेस्ट हो जाएगा और जो ट्रिपल जीरो वाला जो इसमें लिखा हुआ है ना ये आपका क्या हो जाएगा, लार्जेस्ट साइज ऑफ कैप्सूल हो जाएगा। Okay, next question, as per the Indian pharmacopoeia 2022 what is the specification for solubility of sparingly soluble compounds. Sparingly soluble compounds के लिए आपने बताना है। देखिए ये, ये जो अभी एग्जाम कंडक्ट हुआ है भावनगर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का, अभी जो है हाल ही में कंडक्ट हुआ है, ठीक है, तो उसमें एक क्वेश्चन पूछा हुआ है। ओके, तो ये स्पैरिंगली सोल्यूबल का I think मैंने अभी आपको कराया भी है, है ना, थ्री हंड्रेड के बाद वाले क्वेश्चन में ही मिलेगा आपको, ठीक है। तो देखिए।
स्पेरिंगली के लिए बताना है, तो ऑप्शन में 1 part in 1 to 10 part of solvent, 1 part in 10 to 30 part of solvent, 1 part in 30 to 100, 100 to 1000। तो 30 टू 100 होता है किसके लिए, स्पेरिंगली सोल्यूबल के लिए। आपका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। ओके, देखिए इस टेबल में आपको ये टेबल में स्पेरिंगली सोल्यूबल जब आप लोग देखेंगे तो इसमें 30 टू 100 आप लोगों ने याद करना। ओके, तो इसमें ये सोल्यूबिलिटी की टेबल में आपको प्रोवाइड करा दी है। ओके, तो स्पेरिंगली सोल्यूबल का आप इसमें देख सकते हैं, आपसे क्वेश्चन में यही पूछा हुआ है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what which of the following is an example of an ointment made by chemical reaction. तो कौन सा ऑइंटमेंट है जो केमिकल रिएक्शन मेथड से बनता है? देखिए आयोडीन ऑइंटमेंट है, अमोनिएटेड मरकरी ऑइंटमेंट है, कैलामाइन ऑइंटमेंट है या सैलिसिलिक एसिड ऑइंटमेंट है। तो ये आपका हो जाएगा आयोडीन ऑइंटमेंट आपका आंसर हो जाएगा। ये देखिए दिल्ली का जो फार्मासिस्ट का एग्जाम था डी ट्रिपल एस बी का 2021 में पूछा हुआ है। ओके, नेक्स्ट है advice on a prescription ora somni. तो ओरा सोमनी का मतलब जो ये लैटिन टर्म आपको दी हुई है ओरा सोमनी, इसका मतलब आप लोगों ने बताना है। इन द इवनिंग दिया है, once a day, at bed time या early morning. Hora somni Latin term का मीनिंग होता है at bed time, option C. Okay, ये भी आपका दिल्ली के फार्मासिस्ट के एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट है solid fat index can be determined by. ये देखिए क्वेश्चन महाराष्ट्र में आया 2017 में, उसके बाद इसरो में 2021 में भी आया, एक एग्जाम में और आया था। सॉलिड फैट, इसके ना फुल फॉर्म भी आता है आपका S F I stands for, तो सॉलिड फैट इंडेक्स। तो इसको डिटरमाइन डायलेक्टोमीटर इसके लिए यूज करते हैं, ऑप्शन सी हो जाए डायलेक्टोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following consist of a dry powder enclosed in a shell usually prepared from a mixture of rice flour and water. Okay, देखिए aromatic water, dusting powder, sachet या कैप्सूल। तो किसकी बात हो रही है? सैशे की बात हो रही है। ओके, तो sachet consist of dry powder enclosed in shell usually prepared from mixture of rice flour and water. Answer is option C. Okay, तो सैशे के बारे में लिखा हुआ है, इनमें क्या consist of dry powder enclosed in shell, this shells is prepared from mixture of rice flour and water by moulding into suitable shape and then dried. Okay, next question देखते हैं, identify the correct sequence of stage from first to last in the percolation process. Okay, जो पर्कुलेशन प्रोसेस है उसमें जो स्टेजेस बताने हैं फर्स्ट से लास्ट, सबसे पहले कौन सा होगा, सबसे लास्ट में कौन सा, मतलब कि आपको ना सीक्वेंस वाइज दिया हुआ है। देखिए maceration, percolation, size reduction, imbibition, packaging. तो सबसे पहले क्या होगा, मैसेरेशन होगा क्या? देखिए आपको अगर सबसे पहले वाली प्रोसेस पता है तो आपको बिल्कुल सिंपल है क्वेश्चन। देखिए इसमें सबसे पहले वाला देखिए, इसमें साइज रिडक्शन दिया है, इसमें इम्बाइबिशन, इसमें पर्कुलेशन। आप देखिए सबसे पहले कौन सा होगा। देखिए सबसे पहले क्या है, साइज रिडक्शन होगा ना, ड्रग का साइज रिड्यूस करेंगे, है ना। तो आपका देखिए ऑप्शन बी राइट होगा, इसमें साइज रिडक्शन होगा, आफ्टर दैट इम्बाइबिशन, फिर पैक, पैकिंग होगा, फिर मैसेरेशन, देन पर्कुलेशन। ओके, तो आपका जो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी जो है करेक्ट सीक्वेंस हो जाएगा, first last in the percolation process. Okay, next question देखते हैं, in which type of mixing mechanism, mixing के मैकेनिज्म बहुत इंपॉर्टेंट है। डज ट्रांस, तो ये जो पाउडर्स वाली मिक्सिंग है ना उसी के बहुत बार पूछते हैं, मतलब सारे ही इंपॉर्टेंट है वैसे तो। तो इसमें कह रहे हैं कि transfer of group of particles in bulk ठीक है, बल्क में जो ग्रुप ऑफ पार्टिकल्स का ट्रांसफर हो रहा है from one part of powder bed to another take place, तो कौन से टाइप में होगा? डेफिनेट, शीयर, कन्वेक्ट, कन्वेक्टिव या डिफ्यूजिव, है ना। तो कौन से टाइप की मिक्सिंग में होता है? तो ये हमारा होता है कन्वेक्टिव मिक्सिंग में होता है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। ओके, तो इसमें क्या होता है कन्वेक्टिव मिक्सिंग में? Inversion of powder bed, powder bed का इन्वर्जन हो जाता है यूजिंग ब्लेड्स, पैडल्स और स्क्रू एलिमेंट्स। तो इसमें होता है क्या है, large mass of material move from one part to another, और जो कन्वेक्टिव मिक्सिंग को मैक्रो मिक्सिंग भी कहते हैं। ओके, ये आपके आरआरबी में आया हुआ क्वेश्चन है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of the following heat process a solid get converted to vapour. Solid, देखिए सॉलिड जो है डायरेक्ट वेपर्स में कन्वर्ट हो रहा है without intermediate formation of liquid. देखिए सॉलिड से लिक्विड बनता है, लिक्विड से वेपर, लेकिन इसमें डायरेक्ट ही सॉलिड से वेपर बन रहा है, तो क्या कहेंगे? सब्लिमेशन कहेंगे, डिस्टिलेशन कहेंगे, desiccation, exsiccation. This is known as sublimation. Okay, तो सॉलिड से डायरेक्ट जो वेपर्स की फॉर्मेशन हो रही है, answer is option A sublimation. जैसे sodium benzoate is used as, तो सोडियम बेंजोएट क्या होता है? ये एक प्रिजर्वेटिव होता है, ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा, प्रिजर्वेटिव। नेक्स्ट है, which of the following is use to make capsule shell elastic और प्लास्टिक। देखिए कैप्सूल की शेल जो जिलेटिन की बनी होती है, क्या कैप्सूल की शेल जो होती है वो इलास्टिक या प्लास्टिक कैसे बनती है, क्या ऐड करते हैं उसमें? उसमें प्लास्टिसाइजर, प्लास्टिसाइजर ऐड करते हैं। प्लास्टिसाइजर्स के एग्जाम्पल में आपका ग्लिसरीन आता है, सोर्बिटोल, प्रोपाइलिन ग्लाइकोल आता है। तो आपके ऑप्शंस में सोर्बिटोल आपको मिला है, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one is opacifying agent use in capsules. Capsules में ओपेसिफाइंग एजेंट्स में आपका टाइटेनियम डाइऑक्साइड TiO2 जो होता है इसका नाम आता है। आंसर देख लीजिए आप, ऑप्शन ए हो जाएगा, टाइटेनियम डाइऑक्साइड हो जाएगा। Okay, next
That are non superimposable mirror image are known as,
तो देखिए इन्हें बोलते हैं इनएंशियोमर्स। क्या होते हैं इनएंशियोमर्स? क्या होते हैं? Non superimposable mirror image जो होते हैं उनको इनएंशियोमर्स बोलते हैं। और डायस्टीरियोमर्स क्या होते हैं? These are not mirror image of each other, तो एक दूसरे की मिरर इमेज ही नहीं होते। डायस्टीरियोमर्स क्या होते हैं? These are optical isomers which are not mirror image of each other, इन्हें क्या बोलते हैं? डायस्टीरियोमर्स बोलते हैं। ये दोनों डेफिनेशंस भी एग्जाम में पूछ ली जाती हैं। जैसे which of the following liquid mixer, ठीक है, लिक्विड मिक्सर की बात हो रही है, कंसिस्ट ऑफ है जिसमें सर्कुलर डिस्क इम्पेलर होता है to which number of short straight और कर्व्ड ब्लेड्स आर अटैच्ड। ओके, तो कौन सा लिक्विड मिक्सर की बात हो रही है? देखिए शेकर मिक्सर है, पैडल मिक्सर, प्रोपेलर है, टरबाइन। तो ये आपका होता है टरबाइन मिक्सर की बात हो रही है। ओके, ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। नहीं तो rate of filtration is inversely proportional to, देखिए रेट ऑफ फिल्टरेशन के लिए जो आपका होता है डार्सी लॉ आप लोग पढ़ते हैं ना, डार्सी लॉ होता है ना,
तो इसमें जो होता है क्या होता है, V is equal to K A delta P divided by eta, ये होता है विस्कोसिटी। देखिए जो रेट ऑफ फिल्टरेशन होता है विस्कोसिटी जो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल आप लोगों से पूछा है, तो किसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, इन दोनों के। ये दोनों में एक तो विस्कोसिटी होती है, viscosity of the liquid to be filtered है ना, और दूसरा जो होता है थिकनेस होती है, किसकी थिकनेस होती है, फिल्टर केक की। तो इन दोनों के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। ओके, बाकी जो प्रेशर डिफरेंस जो होता है इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, और जो है particle size of solid to be removed है, pore size of filter media. तो हमारा जो आंसर है देखिए इन्वर्सली प्रोपोर्शनल पूछा तो ऑप्शन ए कर देंगे, viscosity of the liquid liquid to be filtered. Okay, बाकी जो है ये देख लीजिए आप, इसमें जो V is equal to K A delta P by eta L होता है, तो वी होता है वॉल्यूम ऑफ फिल्टरेट होता है, के परमेबिलिटी कोफिशिएंट होता है, ए जो होता है area of the filter bed होता है, और डेल्टा पी जो होता है pressure difference across the filter होता है। ईटा मैंने आपको विस्कोसिटी बता दिया, लिक्विड टू फिल्टर, और जो एल होता है थिकनेस ऑफ द फिल्टर केक होता है। ओके, तो ये आपका डार्सी लो है, आपसे इक्वेशन भी पूछ सकते हैं तो आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, इसमें ये लिखा हुआ rate of filtration inversely proportional किस किस के है, viscosity of liquid to be filtered and thickness of the filter cake. Okay, next question आपका, which of the following statement is not correct regarding, देखिए plate and frame filter press, ठीक है, जो फिल्टरेशन के लिए आपका जो डिफरेंट डिफरेंट आते हैं तो उसमें आपका plate and frame filter press भी आता है ना, तो plate and frame press filter, तो इसमें कौन सा गलत है इसके बारे में नोट करेक्ट बताना है। देखिए operation and maintenance is easy, it can be used for coarse to fine filtration, this this press is suitable when the slurry contain more than 5% solid, तो यही गलत लिखा हुआ है। ओके, आपका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, इज सुटेबल, तो इसमें होता है when slurry contain more than 5% ना हो के 5% या उससे कम होता है। ओके, तो आपका आंसर तो ऑप्शन सी हो गया। बाकी this filtration is for batch filtration, तो ये भी सही है, तो नॉट करेक्ट है हमारा ऑप्शन सी ही नॉट करेक्ट लिखा हुआ है। देखिए it is use when the proportion of solid in liquid to be filtered is about 5% और लेस होता है, इसमें मोर लिखा हुआ था। ओके, यही गलत था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which force is use in cyclone separator. देखिए एक क्वेश्चन आता है साइक्लोन सेपरेटर किसके लिए यूज करते हैं, साइज सेपरेशन के लिए यूज करते हैं ना, साइज सेपरेशन के लिए यूज करते हैं। तो साइक्लोन सेपरेटर में जो फोर्स होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है, इसमें ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in an aerosol container which regulate the flow of product, product के फ्लो को रेगुलेट करेगा from the container and the type of spray. तो कौन है जो इस सबको रेगुलेट करेगा, वो आपका वॉल्व होता है। डिप ट्यूब, प्रोपेलर, एक्चुएटर ना होके आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी वाल्व हो जाएगा। वाल्व क्या करेगा, फ्लो ऑफ प्रोडक्ट को जो है कंटेनर से जो प्रोडक्ट का फ्लो है उसको कंट्रोल रेगुलेट करेगा, और type of spray. Okay, next है, in which year did the government of India published the Indian pharmacopoeia list, कब पब्लिश हुई? ओके, Which served as supplement to British Pharmacopoeia. देखिए 1945, 1946, 1948 है 47। तो 1946 में जो है इंडियन फार्माकोपिया लिस्ट पब्लिश हुई थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following drying method is used for the manufacture of thermolabile pharmaceutical and biological product including blood plasma, vitamin, enzyme, hormones and antibiotics. तो इनके लिए जो है कौन सा ड्रायर यूज करेंगे? देखिए टनल ड्राइंग है, फ्लूडाइज्ड बेड ड्राइंग है, फ्रीज ड्राइंग है, ट्रे। देखिए आपका जो फ्रीज ड्राइंग से लायोफिलाइजेशन और सब्लिमेशन ड्राइंग भी बोलते हैं। ओके, इसे यूज करेंगे तो फ्रीज ड्राइंग बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको लायोफिलाइजेशन भी बोलते हैं, लायोफिलाइजेशन या सब्लिमेशन ड्राइंग। ओके, सब्लिमेशन भी याद रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which defect in the manufacturing of tablet occur when the colour does not distribute evenly throughout the tablet. मतलब unequal distribution of colour, unequal distribution of colour on the surface of tablet is known as, क्या बताती हूँ मैं आपको, मोटलिंग, है ना। तो ये आपका कौन सा टैबलेट का डिफेक्ट है, मोटलिंग की बात हो रही है, कैपिंग एंड स्प्लिटिंग, मोटलिंग, आपका ऑप्शन जो है बी मोटलिंग बिल्कुल राइट हो जाएगा। टैबलेट के डिफेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे which coating is applied to tablets which are required to pass the stomach. देखिए एज सच कह रहे हैं ऐसी कौन सी कोटिंग है जिसमें टैबलेट स्टमक से तो एज सच पास हो जा रही है and readily disintegrate in the intestine, intestine में जाके टैबलेट का डिसइंटीग्रेशन होगा। बताइए कौन सी कोटिंग की बात हो रही है, enteric coating, micro encapsulation, sugar या फिल्म कोटिंग। तो किसकी बात हो रही है, एंटेरिक कोटिंग की बात हो रही है। ओके, तो इसमें टैबलेट्स जो होते हैं स्टमक में अपना मेडिकामेंट रिलीज ना करके, डिसइंटीग्रेट ना होके इंटेस्टाइन में, स्मॉल इंटेस्टाइन में जो है अपना मेडिकामेंट रिलीज करेगी। और एंटेरिक कोटिंग के लिए जो पॉलीमर यूज होते हैं वो कौन से होते हैं, सेलुलोज एस्टेट, थैलेट, थैलेट जिसमें होगा वो एंटेरिक पॉलीमर होते हैं। ओके, नेक्स्ट है how many soft capsules can be produced by rotary die machine per hour. ठीक है, तो देखिए जो आपके सॉफ्ट जेलेटिन कैप्सूल्स होते हैं ना, उनकी जो मैन्युफैक्चरिंग के लिए रोटेरी डाई मशीन जो है यूज़ होती है। तो इसमें देखिए जो है मैन्युफैक्चरिंग और फिलिंग साइमल्टेनियसली होती है इस मशीन में। ओके, तो इसमें जो है आ, ये पूछा आपसे कितने सॉफ्ट कैप्सूल्स प्रोड्यूस होते हैं पर आवर, एक घंटे में ये मशीन कितने जो है सॉफ्ट कैप्सूल जो बनते हैं इसमें प्रोड्यूस होते हैं। तो ये होते हैं आपके ऑप्शन सी पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार। ओके, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, twenty five thousand to thirty thousand. Okay, next question, talc and magnesium stearate किसके एग्जांपल्स हैं? देखिए इमल्सिफाइंग एंड सस्पेंडिंग एजेंट्स हैं, लुब्रिकेंट्स, डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट्स है, सोलवेंट्स। तो सिंपल आपका लुब्रिकेंट्स में आ जाएंगे, ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। जैसे which of the following is the most suitable method of sterilization for substance which are destroyed by moisture. ऐसे सब्सटेंस जो मॉइस्चर से डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, जैसे oily substance and dry powders. तो बताइए ड्राई पाउडर्स के लिए कौन सा स्टरलाइजेशन का मेथड आप लोगों को बताया हुआ है?
पाउडर्स के लिए, ऑयल्स के लिए हम ड्राई हीट स्टरलाइजेशन पढ़ते हैं, जिसमें अपरेटस हॉट एयर ओवन होता है, है ना। तो अभी आपसे पूछे टैल्कम पाउडर के लिए कौन सा स्टरलाइजेशन यूज करेंगे, टैल्कम पाउडर के लिए तो हम क्या कहेंगे, ड्राई हीट स्टरलाइजेशन यूज करेंगे ना। ये क्वेश्चन देखिए बनते हैं, इंपॉर्टेंट है। तो देखिए ऑयली सब्सटेंसेस के लिए, ड्राई पाउडर्स के लिए आपका ड्राई हीट स्टरलाइजेशन हो गया। ऑप्शन में गैसेस स्टरलाइजेशन दिया है, जिसमें गैसेस लाइक इथाइलिन ऑक्साइड है ना, ये यूज होते हैं। मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन दिया है जिसमें आपका ऑटोक्लेव यूज होता है। बाकी आंसर आपका ड्राई हीट स्टरलाइजेशन हो गया, बाकी रेडिएशन स्टरलाइजेशन दिया। Okay, answer is option C हो जाएगा, dry heat sterilization. Next, how many M L are there in one fluid ounce? One fluid ounce में कितने एम एल पढ़ते हो, थर्टी एम एल पढ़ते हो, है ना। तो ऑप्शंस में देखिए आपको ऑप्शन इस टाइप से दिए हैं, तो क्लोजेस्ट कौन सा ऑप्शन सी 29.57 एम एल हो जाएगा। Next, how many fluid ounce are there in one gallon? एक गैलन में याद रख लेना 160 फ्लूइड आउंस होते हैं एक गैलन में। कितना याद रखेंगे, 160, 160 फ्लूइड आउंस होते हैं एक गैलन में। Okay, next, which of the following is added as vulcanizing agent in rubber? Rubber में वल्कनाइजिंग एजेंट होता है वो आपका क्या होता है, सल्फर होता है। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है सॉफ्ट रेडिली सोल्यूबल टैबलेट्स। ये कैसी टैबलेट्स हैं, सोल्यूबल टैबलेट्स होती हैं, सॉफ्ट होती हैं, which are used for preparing solutions to be injected. देखिए टैबलेट्स हैं, इनका सोल्यूशन बना के उसको इंजेक्ट करते हैं, तो कौन से टाइप की टैबलेट है बताइए, डिस्पेंसिंग टैबलेट्स है ये, आ, या फिर आपकी हाइपोडर्मिक है, एंटेरिक कोटेड है या बक्कल है। तो बताइए कौन से टाइप की टैबलेट्स है जो सॉफ्ट होती है, रेडिली सोल्यूबल होती है, which are, इनका मतलब सोल्यूशन प्रिपेयर करके जो इनको इंजेक्ट करना होता है। ये आपकी हाइपोडर्मिक टैबलेट्स होती हैं जिनको इंजेक्ट करना होता है, इनको सोल्यूशन बना के इन टैबलेट्स का इनको इंजेक्ट किया जाता है। ओके, ऑप्शन बी राइट हो गया। देखिए हाइपोडर्मिक टैबलेट्स क्या होती है, कंप्रेस्ड टैबलेट्स होती है which are composed of one और more drug with readily water soluble ingredients होती है। इनमें टैबलेट्स को डिसॉल्व करते हैं स्टेराइल वाटर में, वाटर फॉर इंजेक्शन में एडमिनिस्टर करते हैं, बाय पेरेंटरल रूट से इनको एडमिनिस्टर किया जाता है। है तो टैबलेट लेकिन दे रहे हैं पेरेंटरल रूट से, ओके, इंजेक्ट करते हैं इनको, तो ये हाइपोडर्मिक टैबलेट्स होती है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है mechanism of killing microorganism by gas sterilization में जो मैकेनिज्म ऑफ किलिंग माइक्रोऑर्गेनिज्म की किलिंग का मैकेनिज्म बताना है। देखिए अल्काइलेशन ऑफ प्रोटीन्स दिया आपको, कोएगुलेशन, देखिए कोएगुलेशन मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन में जिसमें ऑटोक्लेव यूज होता है ना, उसमें कोएगुलेशन होता है। एल्काइलेशन दिया, बाकी coagulation oxidation of essential cell constituents आपका किसमें आता है, ड्राई हीट स्टरलाइजेशन जिसमें आपका हॉट एयर ओवन यूज होता है। ओके, आ, तो आपका जो है इसमें जो ऑक्सीडेशन या डिनेचुरेशन होता है ड्राई हीट में, बाकी न्यूक्लियर डिस्ट्रक्शन दिया, तो हमारा जो एल्काइलेशन हो जाएगा गैस स्टरलाइजेशन में क्या होता है, एल्काइलेशन ऑफ प्रोटीन्स होता है। तो आपका आंसर क्या हो गया, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। गैस स्टरलाइजेशन में गैस पूछे तो कौन सी गैस पढ़ते हो? इथाइलिन ऑक्साइड, है ना। जैसे रोल ऑफ ग्लिसरीन और sorbitol in the manufacturing of capsule की शेल के मैन्युफैक्चरिंग में ग्लिसरीन और सोर्बिटोल का काम क्या है? ये प्लास्टिसाइजर्स होते हैं, ग्लिसरीन, सोर्बिटोल, प्रोपाइलिन ग्लाइकोल, क्या है ये? प्लास्टिसाइजर्स। ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है एविसल क्या है? A A V I C E L, Avicel क्या है? माइक्रो क्रिस्टलाइन सेलुलोज होता है एविसल। ओके, ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा, माइक्रो क्रिस्टलाइन सेलुलोज। लैक्टोज आपका मोस्ट कॉमनली यूज डाइलुएंट पूछे तो आपका क्या कहेंगे? लैक्टोज। एम जो हाइड्रोलाइजेबल स्टार्च में एमडेक्स और सेलुटैब आता है, एमडेक्स और सेलुटैब, और ये यूज होते हैं एज अ डाइलुएंट। बाकी डाइबेसिक कैल्शियम फॉस्फेट है। ओके, आपका आंसर क्या हो गया? ऑप्शन ए।
तो
तो टाइप वन ग्लास को और क्या कहेंगे? देखिए ग्लास के ऊपर क्वेश्चन है, टाइप वन ग्लास जो होता है हाईली रेजिस्टेंट बोरोसिलिकेट ग्लास होता है type one glass. Type two glass होता है ट्रीटेड सोडा लाइम ग्लास जो होता है टाइप टू ग्लास होता है। Type three glass soda lime glass होता है। ओके, और टाइप फोर जो होता है वो जनरल पर्पस जो मतलब नॉन पेरेंटरल जो होता है ना टाइप फोर में वो आता है। तो मैंने सारा ये टेबल में इंक्लूड करा हुआ, अभी आपको आगे मिल जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है identify the instrument use for moist heat sterilization के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करेंगे? ड्राई हीट स्टरलाइजेशन के लिए मैंने आपको हॉट एयर ओवन बताया। मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन के लिए कौन सा बताया? ऑटोक्लेव, है ना। तो ऑप्शंस में देख लीजिए, ऑप्शन सी में आपको ऑटोक्लेव दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है basic mechanism behind the preparation of Lysol. Cresol with soap solution जो होता है वो क्या होता है? लाइजोल होता है। तो इसमें कौन सा मैकेनिज्म है इसकी प्रेपरेशंस में? देखिए कोसोल्वेंसी, कॉम्प्लेक्सेशन, सोल्यूबलाइजेशन या एड्सॉर्प्शन। तो क्या होता है इसमें? इसमें सोल्यूबलाइजेशन होता है। अब सोल्यूबलाइजेशन क्या होता है? देखिए इसमें होता है वाटर इनसॉल्युबल सब्सटेंस को डिसॉल्व करते हैं एक्वस सॉल्यूशंस में in the presence of surfactant. Surfactant की प्रेजेंस में क्या करते हैं? वाटर इनसॉल्युबल जो सब्सटेंस होते हैं उनको एक्वस सॉल्यूशंस में डिसॉल्व करते हैं। ओके, ये सोल्यूबलाइजेशन होता है। नेक्स्ट हैमर मिल का प्रिंसिपल आप लोगों से पूछा, hammer mill work on the principle of, तो हैमर मिल में क्या होता है? इम्पैक्ट होता है। डिसइंटीग्रेटर में भी इम्पैक्ट होता है, ध्यान रखना है। ऑप्शंस में आपके ए में, ऑप्शन ए में इम्पैक्ट दिया जो आपका आंसर बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, कटिंग जो है कटर मिल में कटिंग होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए,
Identify the propellant use in topical aerosols. Topical aerosols जो होते हैं उसमें हाइड्रोकार्बन्स वाले प्रोपेलेंट जैसे आपका प्रोपेन, ब्यूटेन, आइसोब्यूटेन सारे यूज हो जाएंगे, तो ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which powders particle can pass through a number 22 C one not more than 40% pass through number 60 C, है ना। तो पाउडर की ग्रेड मैंने आपको बता रखी है, coarse, moderately coarse, moderately fine, fine और वेरी फाइन, है ना। तो इसके लिए 10 है, इसके लिए 22 है, उसके बाद 44, उसके बाद 85 और उसके बाद 120 याद कर लीजिए, ये क्वेश्चन आपका निकल के आ जाएगा। तो आपसे कहा है कि can pass through number 22 से, तो ये आपके कौन से है, मॉडरेटली कोर्स की बात हो रही है। देखिए वेरी फाइन दिया है, मॉडरेटली फाइन कोर्स या मॉडरेटली कोर्स, तो मॉडरेट कोर्स फिर मॉडरेटली कोर्स आता है, तो ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा, है ना। कोर्स के लिए 10 बताया, मॉडरेटली कोर्स के लिए 22, कोर्स मॉडरेटली कोर्स, उसके बाद मॉडरेटली फाइन आता है 44, उसके बाद फाइन और लास्ट में वेरी फाइन 120 आता है। ध्यान रखना ऑप्शन डी आपका राइट हो गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है dose dumping is observed in, तो डोज डंपिंग किसमें ऑब्जर्व होती है, सस्टेन्ड रिलीज्ड प्रोडक्ट्स जो होते हैं, option D. Next question viscosity builder use in ophthalmic preparations में विस्कोसिटी बिल्डर जो होता है, ऑप्शन देखिए कार्बोक्सी मिथाइल सेलुलोज है, आइसोप्रोपाइल पामिटेट है, क्लोरोब्यूटानोल है, peanut oil. Answer is option A. Next है hair remover is otherwise called, तो इनको क्या बोलते हैं, हेयर रिमूवर को डेपिलेटरीज बोलते हैं। हेयर रिमूवर के लिए जो टर्म यूज होते हैं that is depilatory. Okay, next question है water attack test is used to identify the alkalinity. देखिए जो आपके टाइप ऑफ ग्लास होते हैं ना, तो उसमें आता है कि कौन से टाइप के ग्लास के लिए कौन सा टेस्ट है। तो एक होता है पाउडर ग्लास टेस्ट होता है, एक वाटर अटैक टेस्ट होता है। पाउडर ग्लास टेस्ट होता है किसके लिए, वाटर अटैक किसके लिए, आपको पता होना चाहिए। तो आपसे वाटर अटैक का पूछा है, टाइप 1, टाइप 2 या टाइप 3 या प्लास्टिक। तो वाटर वाला जो टाइप 2 के लिए होता है, बाकी के टाइप 1, 3 और 4 के लिए पाउडर ग्लास टेस्ट आता है। आंसर आपका ऑप्शन बी हो गया। ओके, टाइप 2। अब देखिए ये जो है टाइप 1, टाइप 2, टाइप 3, टाइप 4 लिखा हुआ है। टाइप 1 ग्लास को बोलते हैं हाईली रेजिस्टेंट बोरोसिलिकेट ग्लास, और इसके लिए पाउडर ग्लास टेस्ट आता है टाइप 1 के लिए। टाइप 2 ग्लास को बोलते हैं ट्रीटेड सोडा लाइम ग्लास। देखिए देखिए टाइप टू, टू से ट्रीटेड याद कर लीजिए। टाइप 3 फिर सोडा लाइम ग्लास हो जाएगा, type 4 general purpose soda lime glass. देखिए वाटर अटैक टेस्ट सिर्फ टाइप 2 के लिए होता है, बाकी तीनों के लिए पाउडर ग्लास टेस्ट याद रखना है। ओके, वाटर वाला किसके लिए, टाइप 2 के लिए, और बाकी 1, 3, 4 के लिए आपका पाउडर ग्लास टेस्ट है। बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए एक तो इनके नाम पूछते हैं कि भाई टाइप 3 कौन सा है, टाइप 2, इनके नाम इंपॉर्टेंट है, फिर इनके टेस्ट। ओके, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। टाइप 4 होता है general purpose soda lime glass, इसको एनपी ग्लास भी बोलते हैं, नॉन पेरेंट्रल ग्लास, मतलब कि पेरेंट्रल्स के लिए यूज नहीं किया जाता, NP glass, non parenteral glass type 4 को। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, continuous hot extraction should be avoided when the constituents of drug is. देखिए कंटिन्यू, कंटिन्यूअस हॉट एक्सट्रैक्शन जो है उसको कब अवॉइड करेंगे, जब जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स ड्रग का कैसा होगा, हीट रेजिस्टेंट होगा, फ्रेजाइल, पोरस, थर्मोलेबाइल। थर्मोलेबाइल जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं तब इसको कॉन्स्टिट्यूएंट हॉट एक्सट्रैक्शन को अवॉइड करना चाहिए, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। ओके, ये प्रोसेस जो होती है अनसुटेबल होती है जिन ड्रग्स में क्या होता है थर्मोलेबाइल एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट्स, जैसे कि आपका एंजाइम्स हो गए, एल्कलॉइड्स हो गए, anthraquinone derivatives, esters. Okay, next which one of the size reduction apparatus work based on principle impact and attrition. देखिए इम्पैक्ट और एट्रिशन ये प्रिंसिपल आपका एक तो बॉल मिल का होता है, दूसरा किसका होता है, फ्लूइड एनर्जी मिल का होता है। फ्लूइड एनर्जी मिल और बॉल मिल का प्रिंसिपल है इम्पैक्ट एंड एट्रिशन, ध्यान रखना है। बहुत से एग्जाम में क्वेश्चन आया है बॉल मिल का और फ्लूइड एनर्जी मिल का प्रिंसिपल है इम्पैक्ट एंड एट्रिशन। ओके, तो आपके ऑप्शन में तो बॉल मिल ही दिया, ऑप्शन ए आपका राइट हो गया। रोलर मिल में क्या होता है, कंप्रेशन होता है। हैमर मिल में इम्पैक्ट, डिसइंटीग्रेटर में भी इम्पैक्ट, कटर मिल में कटिंग, एज रनर मिल में क्रशिंग एंड शियरिंग होता है एज रनर मिल में। तो ये सारी मिल के हैं आपके प्रिंसिपल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है part of prescription that means take दो, टेक दो या you take, है ना। तो ये आपका आता है आर एक्स का मतलब होता है, आर एक्स आप किसमें पड़ता है, सुपरस्क्रिप्शन, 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 है ना। सुपरस्क्रिप्शन में हमारा आर एक्स आता है, इसका मतलब टेक दो you take होता है, तो आंसर तो हमारा सुपरस्क्रिप्शन हो गया। इंस्क्रिप्शन में ingredient, subscription direction to pharmacist और सिग्नेचर डायरेक्शन टू पेशेंट, है ना। Next Coulter counter is use in determination. तो कोल्टर काउंटर को देखिए particle surface area, particle size, particle volume तीनों में यूज करेंगे, ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following example of indiffusible powders. Indiffusible powders का एग्जाम्पल बताना है। लाइट कैओलिन बीपी दिया है, चाल्क बीपी दिया है, लाइट मैग्नीशियम कार्बोनेट दिया है, सोडियम बाइकार्बोनेट। देखिए सोडियम बाइकार्बोनेट है, मैग्नीशियम कार्बोनेट, ये सब आपके डिफ्यूजिबल में आते हैं। इनडिफ्यूजिबल में आपका आ जाएगा चाक आ जाएगा, ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। देखिए इनडिफ्यूजिबल्स जो होते हैं ये ना डिजोल्व नहीं होते, है ना, जो आपका जो सोल्यूशन होता है, मीडियम होता है, उसमें डिजोल्व नहीं होते, और जो इनको ना शेक करने से भी डिजोल्व नहीं होते। तो इनको डिजोल्व करने के लिए क्या होता है, सस्पेंडिंग एजेंट्स ऐड करने होते हैं। सस्पेंडिंग एजेंट जैसे tragacanth, compound powder of tragacanth इस टाइप से आते हैं ना, सस्पेंडिंग एजेंट्स। तो ऐसे भी क्वेश्चन आता है कि सस्पेंडिंग एजेंट कौन से टाइप के जो है पाउडर्स के लिए ऐड किए जाते हैं। तो इंडी जो मिक्सचर्स कंटेनिंग इनडिफ्यूजिबल पाउडर्स जो होते हैं उसमें सस्पेंडिंग एजेंट्स ऐड करना होता है। ओके, तो आपका जो है चार तो इंडिफ्यूजिबल में आ गया, बाकी डिफ्यूजिबल में आपके bismuth carbonate, bismuth subnitrate, magnesium carbonate, magnesium oxide, quinine sulphate, light kaolin. Okay, next dissolution rate of drug from tablet में भी इंक्रीज बाय, तो डिसोल्यूशन रेट को कैसे इंक्रीज करेंगे? देखिए increase the concentration of disintegrant, disintegrant की कंसंट्रेशन को इंक्रीज करेंगे तो डिसोल्यूशन इंक्रीज होगा, या इंक्रीज करेंगे concentration of lubricants, film coating करेंगे टैबलेट की विद इथाइल सेलुलोज, या इंक्रीज करेंगे कंप्रेशन प्रेशर ड्यूरिंग टैबलेटिंग। तो डिसोल्यूशन रेट जो है टैबलेट का इंक्रीज होगा, कैसे इंक्रीज कर देंगे? जब किसकी कंसंट्रेशन को disintegrating agents, disintegrant, option A right हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है लैटिन टर्म के ऊपर क्वेश्चन है ए सी। ए सी का मतलब क्या होता है? एंटी साइबोज, एंटी, देखिए इस टाइप से ना आपको ना जो ये एब्रीविएशंस का इस टाइप से भी पूछ सकते हैं। ओके, तो ए सी का मतलब पहले तो आपको पता होना चाहिए एंटी साइबोज। अब एंटी साइबोज का पता लगते ही हम समझ जाएंगे कि एंटी साइबोज, एंटी साइबोज का मतलब होता है एंटी मतलब बिफोर, साइबोज मतलब मील, anti cibose before meal, post cibose होता तो आफ्टर मील हो जाता, और अगर इंटर साइबोज होता तो बिटवीन मील हो जाता। तो आपसे तो एंटी साइबोज बिफोर मील पूछा है तो आपने तो answer option C before meal tick कर देना है। एट नाइट के लिए जो है नोक्टे आता है, ऑप्शन सी राइट हो गया। Next colligative property of solution are related to the, colligative property related होती है किससे? Total number of solute particles. Okay, option आपका सी राइट हो जाएगा। कौन कौन सी होती है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी? चार पढ़ते हो, कौन सी? Elevation of boiling point, boiling point elevation, freezing point depression, lowering, relative lowering of vapour pressure and osmotic pressure. These four are, these four are colligative properties. Okay, posology deals with, तो पोसोलॉजी में आता है क्या? डोजेस की study, study of doses of drug. देखिए डोजेस फॉर्म नहीं करना, डोज की study, study of dose. Okay, option C हो जाएगा doses of drug. Next question है Bancroft rule is related to, तो किससे रिलेटेड है बैंक्रॉफ्ट रूल? आप किस में पढ़ते हो? इमल्शंस के केस में देखने को मिलता है। ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा, इमल्शन। ओके, एक क्वेश्चन जिसका आंसर आप लोग देने वाले हैं, आप लोगों को question thermolabile powder are sterilised by, thermolabile powder को स्टरलाइज करने के लिए क्या यूज करेंगे? Dry heat sterilisation, autoclaving, UV radiation, ethylene oxide gas. इसका आंसर आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट है चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.